नमस्कार दोस्तों, welcome to Oshi Astrology. मैं नीतू सिंह। दोस्तों, मुझसे जुड़ने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए जिससे कि वीडियो की अपडेट आप सभी लोगों तक पहुंचती रहे। इस वीडियो में आज हम चर्चा करेंगे वशीकरण पर। ऐसा वशीकरण जिससे आप किसी को भी वश में कर सकते हैं, लेकिन कभी भी किसी के साथ गलत करने के लिए कोई भी चीज़ ना करें, क्योंकि उसका उल्टा असर होता है। अगर कोई अपना आपका पति हो या फिर पत्नी हो आपसे रूठ गई हो, चाहे प्रेमिका हो, चाहे प्रेमी हो, चाहे गर्लफ्रेंड हो, चाहे बॉयफ्रेंड बॉयफ्रेंड हो, अगर कोई आपसे रूठ के चला गया है तो आप इस शक्तिशाली वशीकरण को जो मैं आज आपको इस वीडियो में बताने जा रही हूँ उसे अपनाकर अपने रूठे हुए प्रेमी को या रूठे रूठी हुई प्रेमिका को आप मना सकते हैं। इस टोटके को करने के लिए आपको सिर्फ सात बार उस व्यक्ति का नाम बोलना है जिसको आपको अपने वश में करना है, चाहे वो आपकी प्रेमिका हो चाहे वो आपका प्रेमी हो। अगर आप किसी को वश में करना चाहते हो तो ये बहुत ही सरल उपाय है। ये उपाय आपको शुक्रवार के दिन करना है। किस दिन करना है? आपको शुक्रवार वाले दिन करना है। सबसे पहले आप अपने बेड के ऊपर लेट जाएं। जो भी आपका बेड है उस पे आपको सीधे लेट जाना है। उसके बाद उस इंसान का चेहरा जिसको आप वश में करना चाहते हैं उसके चेहरे को मन ही मन में याद करना है। याद करते हुए एक मंत्र मैं यहाँ पे बोलने जा रही हूँ, उस मंत्र को सात बार आपको बोलना है। तो मंत्र इस प्रकार है: ओम नमो फगुक ससड़ वस वसम कारू। ओम नमो फगुक ससड़ वस वसम कारू। इस मंत्र का आपको सात बार इस मंत्र को मन ही मन में उच्चारण करना है। मंत्र बोलने के बाद अपनी उंगली आपको अपनी नाभि पे रख लेनी है। उस इंसान का नाम सात बार मन में बोलते ही तीन घंटे में वह इंसान आपके वश में होगा। ऐसे करते ही वह इंसान आपके वश में हो जाएगा। इस विधि में और कोई जानकारी के लिए अगर आप चाहते हैं तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं। लेकिन हमेशा एक चीज़ ध्यान रखें कि बेवजह किसी को वश में करने की कोशिश ना करें, क्योंकि अगर आप बेवजह किसी को परेशान करने की कोशिश करेंगे, किसी का बुरा सोचने की कोशिश करेंगे, किसी का बुरा करने की कोशिश करेंगे तो समझ जाइए उसका उल्टा असर होगा, क्योंकि ऊपर वाला सब कुछ देखता है। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई, वीडियो लाइक करें, शेयर करें, मुझसे जुड़ने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। फिर मिलेंगे। जय माता दी।